दोस्तों, अगर आप भी अपने YouTube video के लिए अट्रैक्टिव एंड कैची thumbnail बनाना चाहते हैं तो kinemaster आपके लिए एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। तो दोस्तों, kinemaster से YouTube video बनाने और एडिटिंग करने के अलावा आप इससे YouTube thumbnail भी बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि kinemaster से YouTube thumbnail कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर kinemaster application को ओपन कर लेना है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं kinemaster open हो चुका है। अब आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा select the aspect ratio of the project. तो यहाँ पर आपको 16:9 पर क्लिक करना है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं kinemaster पूरी तरह से ओपन हो चुका है। अब आपको मीडिया पर क्लिक करके फोटोज़ या इमेजेस को पिक करना है। अब आपको बैकग्राउंड पर क्लिक करके बैकग्राउंड चूज़ कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पर लाइट येलो कलर को चूज़ कर लेता हूँ। अब मैं लेयर पर क्लिक कर मीडिया पर क्लिक करता हूँ एंड अगेन बैकग्राउंड पर क्लिक कर ब्लैक कलर को सेलेक्ट करूँगा। अब इसे मैं जूम करके सेट कर लेता हूँ। अगर आप चाहें तो इसे क्रॉप करके भी सेट कर सकते हैं। अब आपको लेयर सेलेक्ट कर मीडिया सेलेक्ट करना है एंड अपने गैलरी से फोटोज़ एंड इमेजेस पिक करना है। अब आपको लेयर पर क्लिक कर टेक्स्ट को क्लिक करना है और टेक्स्ट लिखना है और सभी को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है।
इस प्रकार से thumbnail तैयार हो गया है। अब इसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करके कैप्चर एंड सेव पर क्लिक करना है। इस प्रकार से thumbnail डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों I hope कि मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।